चुनाव पब्लिक के लिए हो रहे हैं ना, चुनाव पब्लिक के लिए है ना, पब्लिक की सुविधा के लिए है ना, या पब्लिक को परेशान करने के लिए है? तो इस पे ध्यान देना चाहिए सब लोगों को। आप अपने घर में मेहमानों को देखेंगे या इन आप इन लोगों के पीछे गाड़ी की परमिशन के लिए जाएँगे और कहाँ से आप गाड़ी कर लेंगे? नेक्स्ट लाइन पर है कि आओ बैठ कागा हरिया बिरछ बोल बोलो कागा चौदिस। तो कौवा जो है कागा के बारे में बात होनी कि कागा बोले कि ऐजा बैठ कहूँ बैठ हरियाणा डाल पर बैठ जा और बोल बोल कागा चौदिस मतलब चारों दिशा में तू सगुन बोली तो।
अच्छा। सोहन।
जान दूनी छो मैं पछाण दूनी छो मैं कै घर कै देवी अली कि ब्यो की शुभ घड़ी में आपको पहुँचना जरूरी छ, ये बार आपका दर्शन हो जाल।
हुँ। हुँ।
मैं अगर आपको आजकल बताऊँ तो आप देखना देहरादून हो गया, ऋषिकेश हो गया, मतलब शहरों में मैंने देखा है कि गढ़वाली थीम पर शादियाँ हो रही हैं।
हुँ।
तो आप शहरों में पाँच लाख दस लाख रुपए अगर शादी गढ़वाली थीम पर शादी करने पे खर्च कर रहे हैं तो आप ऑथेंटिक रूप से जहाँ पर शादी हो सकती है, जो तुम्हारे पैतृक गांव हैं, जो नीरस हो गए हैं, निर्जन हो गए हैं, आप अपने गांव में क्यों नहीं जा रहे हैं? आप अपने गांव में जाइए और जितनी कॉस्ट पे आप ऋषिकेश में शादी कर रहे हैं उसका दस परसेंट भी आपके गांव में खर्चा नहीं होगा। पहाड़ तो ऑथेंटिक है, वहाँ पे तो जो कुछ होगा सब कुछ से वैसे ही होगा जैसे गांव में होता है। कोई डाइनिंग नहीं, कुछ नहीं, सरोल आएंगे, खाना बनाएंगे, भड्डों की दाल और चाशनी वाला भात बनेगा, सब लोग बैठ के लंगर में पत्तल में खाएंगे।
हुँ।
देखो प्रधानमंत्री जी आए थे अभी, प्रधानमंत्री जी ने एक बात बड़ी अच्छी बात कही थी उन्होंने कि उत्तराखंड को हम वेडिंग डेस्टिनेशन बनाएंगे, ये बात बोली थी उन्होंने।
हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ, बोले थे।
तो मैं तो लोगों से ये गुजारिश कर रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी की बात को भी संज्ञान में लें और हमारा भी मैसेज है, व्यवहार है हमारा आप लोगों के लिए कि जो तुम्हारे पैतृक घर हैं जो निर्जन हो रखे हैं, आप उनको क्यों नहीं वेडिंग डेस्टिनेशन बना रहे हैं।
हुँ। प्रणाम, नमस्कार, मैं अंकित गैरवाल और आप इस वक्त देख रहे हैं लोकार्पण। और मैं लोकार्पण में हमेशा इसलिए नहीं कहता हूँ कि भाई हमारे उत्तराखंड में देवता रहते हैं, इसलिए मैं देवभूमि कह रहा हूँ, क्योंकि सच में यहाँ देवी देवता रहते हैं। मगर देवी देवताओं के साथ-साथ हमारे उत्तराखंड में अलग-अलग प्रकार का कल्चर भी यानी कि संस्कृति भी आपको देखने को मिलती होगी, जो कि विश्व विख्यात है। हर प्रकार के लोग हमारे पहाड़ में आते हैं, चाहे हम शहरों की बात करें, शहरों के लोग भी हमारी संस्कृति को अपना रहे हैं और मान रहे हैं। हमारे उत्तराखंड में अलग-अलग बोली भाषा बोली जाती है, कुमाऊनी बोली जाती है, जौनसारी बोली जाती है, गढ़वाली बोली जाती है, मगर इन तमाम चीज़ों को बनाए रखने के लिए और संजोए रखने के लिए बहुत कम लोग शायद हमारे उत्तराखंड में बच चुके हैं। और उन सब में से एक व्यक्ति मेरे को मिले हैं जिनका नाम है अरुण कुलियाल जी। तो अरुण कुलियाल जी से बात करते हैं कि भाई कैसे अंग्रेजी, हिंदी और संस्कृत जैसी भाषाओं का इस्तेमाल करने के बावजूद उन्होंने अपने भाई शादी का कार्ड गढ़वाली में छपाया है। अब आप सोच रहे हो गढ़वाली में जो इससे पहले आप वीडियोस देख रहे थे, उनसे पूछते हैं कि मतलब सर क्या कुछ कारण रहा ऐसा कि भाई ना आपने अंग्रेजी का इस्तेमाल किया, ना आपने हिंदी का इस्तेमाल किया, ना आपने किसी और अन्य भाषा का, एक बोली का इस्तेमाल करना कैसे मतलब आपके दिमाग में आया ये सब?
मातृभाषा का संवर्धन करना देश के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है और सरकार का भी कर्तव्य बनता है। तो जब हम देश के नागरिक हैं और हम जिम्मेदार नागरिक हैं तो हमारा जो कर्तव्य बनता है वो है कि हम अपनी भाषा का संवर्धन करें, मातृभाषा का संवर्धन करें। तो उसी को देखते हुए हमने गढ़वाली भाषा का जो कार्ड है ये छपवाया है, शादी का है, मेरे छोटे भाई की शादी है। इससे क्या होता है कि जो हम लोग नई पीढ़ी को रूबरू करा रहे हैं अपनी भाषा से, जिन लोग, जो लोग गढ़वाली से दूर जा रहे हैं और जिन लोगों को गढ़वाली की, गढ़वाली भाषा से परिचित नहीं है, तो जब हम लोगों ने कार्ड अभी इनका डिस्ट्रीब्यूशन किया, मतलब बांटे लोगों को आमंत्रित किया, तो लोग बड़े खुश हुए, क्योंकि हमने एक मतलब ऑथेंटिक रूप से, प्रमाणिक रूप से जो गढ़वाली भाषा है उसका प्रयोग किया है उसमें।
तो सर मतलब आपने अभी बोला कि नई पीढ़ी को दिखाने के लिए, नई पीढ़ी जिनको गढ़वाली समझ में नहीं आती उनको बताने के लिए, तो सर ये तो एक चैलेंज भी हो गया ना आपके लिए कि किस तरीके से आप उन्हें समझाएंगे ये चीज़, क्योंकि उनके लिए तो एक नई बोली होगी ये कि भाई मैं क्या लिखा है मम्मी पापा ये, और जबकि मम्मी पापा भी अब शहरों में आकर हिंदी बोलने लगे हैं, तो उन सबको चैलेंज, इन सब चैलेंजेस को कैसे टैकल किया होगा?
देखो, जब किसी भी व्यक्ति ने या नए बालक ने या किसी नई बालिका ने इसको देखा होगा तो उनके अंदर भी एक रुचि आई होगी। तो उन्होंने जब कार्ड पढ़ा होगा तो बहुत सारे शब्द ऐसे होते हैं जो टिपिकल गढ़वाली के शब्द होते हैं, तो उन्होंने ज़रूर अपने घर में अपने दादाजी से, अपनी दादी जी से, अपने माता पिता से पूछा होगा, तो उन्होंने उसका अर्थ बताया होगा। तो अगर मेरे कार्ड छापने से किसी व्यक्ति को दस, पंद्रह, पाँच शब्द भी आए होंगे तो ये मेरा सौभाग्य है।
हम्म, बिल्कुल। तो आप ये सब सोच रहे होंगे कि यार बातें गढ़वाली में कर, बात ये है कि भाई हमारी संस्कृति है, हमारी बोली है, और बात ये हिंदी में कर रहे हैं। मेरा उद्देश्य ये है कि मैं इस वीडियो को उन तमाम लोगों तक पहुंचाऊं, उन सभी लोगों तक पहुंचाऊं जिन लोगों तक ये शायद ये होना चाहिए कि हमारी संस्कृति असल में है क्या, जिन्हें गढ़वाली और हम तो औंधे गढ़वाल समझ और हम बोल भी हो, पर भैया जी क्या मतलब इन कारण रहे बोल के यार ना ना मैं आज सोचल कि मैं कार्ड गढ़वाल में लिखण।
मैं तो गढ़वाली भाषा मैं तो गढ़वाली भाषा बिटिन बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं।
हाँ।
मैं मेरे घर वाले, मेरी माँ पिता ये सब हम लोग गढ़वाली भाषा में बात करते, घर में भी बात करते। और मैं जब स्कूल में बच्चों से पढ़ाऊँ तो मैं शिक्षक के रूप में कार्य करता है, तो मैं अधिकतर शब्द गढ़वाली में बात करता है।
हाँ। हम्म।
तो जब तुम अपनी मातृभाषा में बच्चों से पढ़ाते तो बच्चा और ज़्यादा आकर्षित होते पढ़न, वो भी मज़ा आउन पढ़ने में।
हाँ।
अब हम हिंदी में बात कर ला या इंग्लिश में बात कर ला तो थोड़ा नीरसता आउंदी, तो थोड़ा मज़ेदार बात करना होता है।
हाँ।
हमसे गढ़वाली कुछ शब्द बोले जहाँ से भी बड़ी मज़ा आउंदी बात करने में।
हाँ।
तो गढ़वाली प्रति हमारी रुचि, हमारे तो जन्म बिटने हम गढ़वाली में बात करते हैं, तो हम तो आज भी परिवार में भी बात करते हैं गढ़वाली में और बाहर भी जाना तो गढ़वाली में बात करते हैं। हाँ, अब कोई हिंदी वाला व्यक्ति जैसे गढ़वाली समझ में नहीं आती तो एक दगड़ हिंदी में बात करनी पड़ी।
हिंदी में बात करनी पड़ेगी और करना भी पड़ता है क्योंकि अपनी चीज़ें समझानी भी होती है। काफ़ी सारी चीज़ें जब हम करते हैं तो रिश्तेदार ज़रूर आते हैं। तो रिश्तेदारों ने ये नहीं बोला कि अरुण क्या कर रहा है, गढ़वाली में लिख रहा है, चार लोगों को नहीं पसंद आएगा, चार लोगों को तो समझ में ही नहीं आएगा। तो ये जो चार लोग होते हैं हर एक कंडीशन में, इनको कैसे टैकल करा, इनको कैसे आपने समझाया, रिश्तेदारों को कैसे बताया कि हाँ ऐसा हो सकता है?
देखा जय समझ में नहीं आना वही समझ में कभी नहीं आ सके वही समझ में कभी नहीं आ सके मतलब जो मानसिक रूप से यन हो गए कि हाँ भाई हम सीखने नहीं आ चीज़ है तो कभी नहीं सीख सको और वैसे तुम समझे भी नहीं सकते।
हाँ। समझे
ठीक है? पर अगर माना चार लोगों समझ में नहीं कोई बात होनी और चार सौ लोगों समझ में आने लगे तो ये बड़ा सौभाग्य वाली बात है कि सौ लोग चार सौ लोगों समझ में तो आने लगे। तो चार सौ लोगों चार लोग समझ समझे दिया
समझे ही ठीक। तो अरुण जी एक और दो सवाल और करूँगा मैं आपसे, काफ़ी बड़ा वीडियो हो गया है। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि लोग ये भी कहते हैं कि भाई शहरों में शादी करो सस्ता पड़ता है, पहाड़ों में शादी महँगी पड़ती है, तो क्या देखते हैं आप कि कितना महँगा पड़ रहा है आपको?
हाँ, मैं अगर आपको आजकल बताऊँ तो आप देखना देहरादून हो गया ऋषिकेश हो गया मतलब शहरों में मैंने देखा है कि गढ़वाली थीम पर शादियाँ हो रही हैं। और उस पर बड़े बड़े टेंट लग रहे हैं उस पर एक बढ़िया एक गढ़वाली थीम देने के लिए बहुत सारा पैसा लग रहा है उस पर और लोग पैसे दे रहे हैं। तो मतलब वो कई लाख पाँच लाख से ऊपर ऊपर वो शादियाँ जाती हैं। तो आप शहरों में पाँच लाख दस लाख रुपए अगर शादी गढ़वाली थीम पर शादी करने पे खर्च कर रहे हैं तो आप ऑथेंटिक रूप से जहाँ पर शादी हो सकती है जो तुम्हारे पैतृक गाँव हैं जो नीरस हो गए हैं निर्जन हो गए हैं आप अपने गाँव में क्यों नहीं जा रहे हैं? आप अपने गाँव में जाइए और जितनी कॉस्ट पे आप ऋषिकेश में शादी कर रहे हैं उसका दस परसेंट भी आपके गाँव में खर्चा नहीं होगा।
अच्छा।
दस परसेंट भी खर्चा नहीं होगा आपका।
मतलब ये जो लोग कहते हैं कि भाई पहाड़ों में तो शादी करना बहुत टफ है आज के डेट में, लोगों को सामान वामान ढोना, तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि आपका तो ये एक्सपीरियंस हो गया एक तरीके से कि
आ, बिल्कुल ये देखो बातें तो कोई कुछ भी कह सकता है लेकिन मैं आपको गारंटेड कहता हूँ कि दस परसेंट भी शहरों के मुकाबले गाँव की शादी में खर्चा नहीं आता है। गाड़ी का भाड़ा पड़ेगा कितना भाड़ा पड़ जाएगा गाड़ी का? बाकी तो सब ऑथेंटिक है सब ओरिजिनल है।
क्या क्या करने वाले हैं आप ऑथेंटिक ओरिजिनलिटी देने के लिए इस बार शादी में? क्या खाना वही होगा डाइनिंग वाला या फिर कुछ और तरीके से जो पहाड़ों की है संस्कृति?
देखो जब ऑथेंटिक की बात आती है तो उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हाँ।
पहाड़ तो ऑथेंटिक है वहाँ पे तो जो कुछ होगा सब कुछ से वैसे ही होगा जैसे गाँव में होता है कोई डाइनिंग नहीं कुछ नहीं सरोल आएँगे खाना बनाएँगे भड्डों की दाल और चाशनी वाला भात बनेगा सब लोग बैठ के लंगर में पत्तल में खाएँगे।
हम्म। पत्तल में खाएँगे।
हाँ उसमें तो ऐसा कुछ है ही नहीं कि हमने कुछ बनाना है वो तो सिंपल है और सस्ता पड़ता है बहुत सस्ता।
हाँ।
मैंने कहा ना कि दस परसेंट भी कॉस्ट नहीं आती उसकी तो।
तो आप भी आप भी कोई पहाड़ भुला हो या भैज या दीदी कोई भी आज अगर मेरी वीडियो देखना है तो भड्डो दाल और भात सुनेगा आप गिच तो पाँच ज़रूर छूट गए बोलो। और जे भी शहर में आप छिंदे ना तो वही जगह ही वीडियो शेयर करा। मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि आपको अगर मेरी इस वीडियो को शेयर करेंगे तो मेरे को व्यूज़ अच्छे मिलेंगे, नहीं, इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे uttarakhand में सारी चीज़ें हैं। हम बाहर जाते हैं कुछ चंद चीज़ों के लिए, शिक्षा, दीक्षा, स्वास्थ्य, रोज़गार, इन चीज़ों के लिए हम बाहर जाते हैं। कहीं अगर हम अपने uttarakhand में इस चीज़ के लिए लड़ें और बोलें उन तमाम नेताओं को, आजकल लोकसभा के इलेक्शंस भी चल रहे हैं, उन तमाम नेताओं को जो कि वोट मांगने आ रहे हैं कि भाई हम यहाँ से नहीं जाएंगे, हमारी शिक्षा, दीक्षा, हेल्थ, स्वास्थ्य, रोजगार हमें सब यहाँ दिया जाए, तो शायद आज भी हमारा वो पहाड़ बंजर नहीं रहेगा, वो खेत बंजर नहीं रहेंगे। हाँ, उसमें कुछ बोलना है आपको?
हाँ देखो, प्रधानमंत्री जी आए थे अभी।
हाँ।
प्रधानमंत्री जी ने एक बात बड़ी अच्छी बात कही थी उन्होंने कि uttarakhand को हम वेडिंग डेस्टिनेशन बनाएंगे, ये बात बोली थी उन्होंने।
अच्छा। हाँ हाँ बोले थे।
तो मैं तो लोगों से ये गुजारिश कर रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जी की बात को भी संज्ञान में लें और हमारा भी मैसेज है, व्यवहार है हमारा आप लोगों के लिए कि जो तुम्हारे पैतृक घर हैं जो निर्जन हो रखे हैं, आप उनको क्यों नहीं वेडिंग डेस्टिनेशन बना रहे हैं।
हम्म।
अपने घरों में तुम्हारी जो भी बच्चों की शादियाँ शहरों में हो रही हैं, आप आओ ना पहाड़ में, उन पुराने घरों को वेडिंग डेस्टिनेशन बनाइए, अपने वैवाहिक समारोह वहाँ घर में करिए, आपके दोस्त आएंगे, आपके रिश्तेदार आएंगे और आपके घर भी सही रहेंगे। तो अगर आप बाकी समय पे नहीं आते हैं तो प्रधानमंत्री जी की बात ही सुन लीजिए और मोदी जी की बात सुनकर आप उनको वेडिंग डेस्टिनेशन बनाइए अपने घरों को और अपने घर की सारी शादियाँ पहाड़ों में करिए। मैंने कहा है कि शहरों की शादी का दस परसेंट कॉस्ट भी आपके पहाड़ों की शादियों में नहीं आएगा।
आजकल चुनाव भी चल रहे हैं और चुनाव के समय पे अरुण जी काफ़ी सारी चीज़ें दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है कि भाई गाड़ियां पकड़ी जा रही हैं, चुनाव में ड्यूटी लगाई जा रही है। तो ऐसा कुछ केस आपके साथ भी हुआ है कि भाई कितनी प्रॉब्लम हो रही है आपको सामान यहाँ से ऋषिकेश से और अपने गांव तक पहुँचाने के लिए?
अ, सामान वगैरह की तो दिक्कत नहीं हो रही है, लेकिन शादियों में लोगों ने कम से कम छः छः महीने पहले से बुकिंग करा रखी है गाड़ियों की, जिन्होंने बारात जाने, जिन बारात का आवागमन का जो कार्य होगा वो उन गाड़ियों के मैं बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये सरकार को, जनप्रतिनिधियों को और जो प्रशासनिक महकमा है उसको सोचना चाहिए इस संबंध में कि उन्होंने क्या किया हुआ है कि सारी गाड़ियों को एक्वायर कर रही हैं, जबकि उनको सिर्फ उन गाड़ियों को एक्वायर करनी चाहिए करनी चाहिए वो गाड़ियाँ जो शादियों में नहीं है। ठीक है, जब शादी का जो जिनके घर में शादी हो रही है वो लोग लिख के दे रहे हैं कागज़ पे, एप्लीकेशन लिख रहे हैं कि ये गाड़ियाँ हमारे शादी में हम लोगों ने पहले इनको बुक किया हुआ है। तो ये सरकार के जनप्रतिनिधियों को भी और प्रशासनिक महकमे महकमे को भी समझना चाहिए इस बात को और उन गाड़ियों को छूट देनी चाहिए। अब चुनाव की डेट तो अभी एक दो दिन पहले आई है, अब ऐसा तो है नहीं कि जो गाड़ियाँ छः महीने पहले से हैं उनको हम दूसरी जगह भेज दें। दो दिन में तो होने वाला नहीं है कुछ कि दो तीन दिन में आपको गाड़ी बुक करके मिल जाएंगी। जब
और वैसे भी मतलब शादी उन्नीस को ही है, जिस दिन चुनाव का है, वो सत्रह अठारह उन्नीस का जाता है, तो फिर
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल दिक्कत हो रही है उसमें गाड़ी की बुकिंग के लिए। अब लोग दो दिन पहले आप अपने घर में मेहमानों को देखेंगे या इन आप इन लोगों के पीछे गाड़ी की परमिशन के लिए जाएंगे और कहाँ से आप गाड़ी कर लेंगे? जब गाड़ी सारी की सारी गाड़ियाँ शादियों वहाँ चुनाव में जा रही हैं तो कहाँ से गाड़ी करेगा आदमी? तो ये सबसे बड़ी समस्या आज की डेट पे जनप्रतिनिधियों को सोचना चाहिए। आप जब चुनाव की घोषणा करते हैं तो ये आपको उस समय देखना चाहिए कि पब्लिक की क्या क्या समस्याएं आ रही हैं, उसके बारे में पब्लिक के बारे में तो कोई नहीं सोचता है।
हाँ, और वैसे भी अप्रैल का महीना तो ऐसा रहता है कि हर पहाड़ में शादियों का टाइम रहता है ज़्यादातर।
बिल्कुल ऐसा हर तीसरे चौथे घर में या तीसरे चौथे गांव में शादियां हैं, तो ये तो सोचना चाहिए ना प्रशासन को कि हम लोग अगर चुनाव की डेट निकालें तो पब्लिक को परेशान नहीं होना चाहिए। चुनाव पब्लिक के लिए हो रहे हैं ना, चुनाव पब्लिक के लिए है ना, पब्लिक की सुविधा के लिए है ना, या पब्लिक को परेशान करने के लिए है? तो इस पे ध्यान देना चाहिए सब लोगों को।
बिल्कुल, तो जनप्रतिनिधि सच में जनता की सेवा के लिए होता है और जनता ही उनको बनाने वाली है और जनता ही बिखेरने वाली है। जनता सब जानती है।
चीज़ों को समझिएगा, सोचिएगा, मैं ज़्यादा सवाल नहीं करूँगा उनसे क्योंकि कॉन्सेप्ट कहीं और चला जाएगा। अब इतना सब कुछ हुआ तो फिर क्यों ना कार्ड की तरफ भी आपको लेके चले। कार्ड बहुत प्यारा आपने छपाया है सर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। गणेश जी का यहाँ पे सबसे पहले गणेश जी को ही कार्ड दिया जाता है और उन्होंने सबसे पहले गणेश जी ही लगाए यहाँ पे। सर कार्ड भी छपाया, अब इसके अंदर देखते हैं लिखा हुआ है ब्योला ब्योली, ब्योला रजनीश और ब्योली सीमा। मतलब सर इतना मतलब आपने खुद लिखा है या फिर आपने लिखवाया है कहीं बाहर से ये सब चीज़?
नहीं ये मैं ये मैं स्वयं अपना आप लिखी।
अच्छा।
आ, बाकी मैं स्कूल में जब थे तो बहुत सारे शब्द थे ना कि जो हिंदी अन थे जो हिंदी में सन पता थे तो मैं अपने बच्चों से पूछे जो बच्चा गाँव में जब मैं पढ़ांदा है तो क्लास में जब मैंने बच्चों अगर बात करी तो बहुत सारे शब्द मैं सन बच्चों ने बताए गढ़वाली में।
हाँ। अच्छा।
हाँ जो मेरे गाँव इस क्लास में बच्चा ने पढ़ने तो उन बच्चों में बहुत सारे शब्द मैं करेक्ट करवाए कि गुरुजी ये वाल एक ये तो गढ़वाली में एन बोलना तो किले कि गढ़वाली परिवेश में रहना तो उन बड़ा अच्छे तरीका से मैं वो एक अर्थ बताए। तो वह वो बच्चों दगड़ मिली था मैंने ये कार्ड बनाया मैंने। हमारे गुरुजी भी एक दुई महाराज सिंह राणा जी हो गए और बहुत सारे बच्चा हुए क्लास तो मतलब ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चा थे जो उन मेरे बड़ी मदद करी बनाने में।
यार मतलब कहानी भाई पढ़ाते होंगे स्कूल में कि साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाए तो मिलकर बोझ उठाना। और सच में एक शिक्षक का कर्तव्य भी यही होता है कि अगर वो शिक्षा प्रदान कर रहे हैं और जिन छात्रों को कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनसे भी सीखने को मिलता है काफ़ी कुछ जो कि उन्होंने। और कार्ड पे तक जा रहे थे हम तो कार्ड के अंदर एक और चीज़ मिली हमें, उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें सर ने लिखी हुई है जो कि आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। हम साथ ही साथ सर से ही पढ़वाएंगे। सर क्या कुछ आपने इस पर कहानियाँ लिखी हैं, कुछ चीज़ें, क्योंकि गढ़वाली में लिखा है तो गढ़वाली पढ़ना बड़ा ही मुश्किल होता है, मगर समझना काफ़ी आसान होता है, लिखना भी सर लिखना भी काफ़ी ज़्यादा टफ होता है गढ़वाली, ऐसा कहा जाता है।
हाँ थोड़ा कठिन तो छिंदे पर अगर आप ध्यान से थोड़ा काम कर लिया अपने से बड़ा दगड़ या जो लोग जानकार उन दगड़ अगर बात करी तो लिख लिया तो आराम से हो सकते कोई भी काम कठिन नहीं हो।
तो वही पहले मतलब जो नॉर्मल कार्ड में होंगे वही पहले आपन पहले गणेश जी को वंदन अच्छा करिए हम।
हाँ अब हमारा गढ़वाल में एक चीज एक होंदी मांगल गीत।
हाँ।
तो मांगल गीत में क्या होंद एक सगुन आखर होंदन मतलब जब आप कार्ड देना तो जानन कखी भी तो सबसे जो सर्वमान्य देव देवता माने गणेश भगवान जी माने तो गढ़वाल में भी उन सर्वमान्य ही माने और सर्वप्रमुख की स्टार्टिंग ऊँ बिटिन होंदी मतलब।
हम्म। ऊँग बिटन
दैणा होया खोली का गणेश दैणा होया मोरी का नारायणा दैणा हुई देवी ज्वालपा दैणा होया पंचनाम देवा।
नारायण।
तो देवी ज्वाल गणेश तो आप समझ गए वाल मोरी का नर नारायण।
हाँ। हाँ।
मतलब जो दरवाज़ा होंदा था हमारा वो दरवाजे पर मोरी मतलब गणेश भगवान की मूर्ति ने बनाई।
हाँ।
आज भी आप पुराना मकान देख लिया तो वह पर गणेश भगवान की मूर्ति छ।
हाँ।
तो वैसन सबसे पहले वैसन वही नाम लिए जाऊन। नेक्स्ट लाइन यहाँ पर लिखी कि दैणा हुई देवी ज्वालपा। तो ज्वालपा जो देवी है वह माँ जगदम्बा का रूप है और हमारी कुल देवी ज्वालपा।
कुलदेव हाँ।
हाँ तो हमारे वही वही सन भी मैंने हम एक दगड़ इंक्लूड कर दिन मतलब ये हाँ अब दैणा होया पंचनाम देवा।
अच्छा।
तो पंचनाम देवता मतलब जब हम पंच देवता आएँगे ना हम हम अधिकतर क्या पांच पांडव सन मानन। तो पांडव तो गढ़वाल में बहुत प्रसिद्ध हन।
पांच होने हाँ हाँ।
तो पंचनाम देव वो हम सन सुमेरन करया मतलब ठीक।
हम्म।
नेक्स्ट लाइन पर है कि आओ बैठ कागा हरिया बिरछ बोल बोलो कागा चौदह। तो कौवा जो है कागा के बारे में बात होनी कि कागा बोले कि ऐजा बैठ कहूँ बैठ हरिया डाल पर बैठ जा और बोल बोल कागा चौदह से मतलब चारों दिशा में तू सगुन बोली तो मतलब
अच्छा। एक कहावत भी हमारे मतलब हम पहली चीज़ है कि भाई आज कागा बसुनी भैर मतलब कोई आने वालो है ना, मतलब कि आज कौवा आपके घर के बाहर गेट के ऊपर या फिर आसपास कहीं अगर बोल रहा है तो इसका मतलब आपके घर में कोई मेहमान आने वाले हैं।
हाँ कोई हाँ तो अब नेक्स्ट लाइन ये पर लिखी वेदमुखी ब्रह्मा मतलब जो वेदमुखी जो ब्रह्मा होंगे जो जो ब्राह्मण देवता वाल वो वेद पढ़ जब आलो और सगुनी कागा सगुन बोलो और जो सगुनी कागा वो सगुन बोलो, ठीक है।
जी। हम्म। हम्म। शगुन ठीक है।
अब पिंजरी को सुआ अटारी को सुआ सोना पंखी सुआ लाल टोंटी सुआ।
हम्म।
तो जो पिंजरी को सुआ और अटारी को सुआ, सुआ तोता तो बोले।
अच्छा।
हाँ तो ये जो तोता ये एक बखाना करियो कि पिंजरी को पिंजराई वाला अटारी अटारी वाला और सोना के पंखी वाला जो सुआ छ लाल टोंट वाला जो सुआ देवो सुआ तो स्वागेण ने तो देवो सुआ तो स्वागेण तो स्वागेण बोला जाता है विवाहित लड़की के लिए।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म।
तो जो हमारे ध्यान तो बोलन जैसे ध्यो ध्यान तो जाते बोलन तो उनते स्वागेण भी बोले जान।
हाँ।
तो ये तो बोले जो सुआ मतलब जो तोता है वह तो बन्या कि तू कैसा न्यूत देते हो स्वागेण सन जितना हमारे ध्यो ध्यान तो जो हमारी विवाही नौन है उन तो न्यूत देता है।
हाँ। न्यूत को। अच्छा।
हाँ तो उ
ध्यान तो हमारे गांव में पहाड़ों में अपनी दीदी भूलियों ते जो ब्यो है दीदी बोली जो हाँ जो दूर चल गए हमारे वो ध्यान तो है हाँ।
दीदी बोली बुआ दीदी बोली भन्ने जो ऊँ दूर चल जो हाँ ऊँ बोले। अब नेक्स्ट लाइन में आके जान दू नी छो मैं पछाण दू नी छो मैं कै घर कै देवी अली। तो ये मा वो बोन्यो तोता क्या बोन्यो कि मैं तो कैसन जान तो पछाण दू नहीं कि मैं कैसन न्यूत न्यूत देता हूँ।
क्या न्यूत
तो नेक्स्ट लाइन में कि ब्रह्मा जी का घर होली सावित्री देवी वही देवी तू न्यूति गए थे। यानी कि अगर ब्रह्मा जी के ब्राह्मण देवता के घर में जाएगा तो वो एक घर में क्या होना सावित्री देवी मतलब ब्रह्मा जी की जो पत्नी है ब्राह्मण देवता की जो पत्नी है उनको आप क्या न्योता दे के आना उनको न्योता दे के आना सावित्री देवी होगी उनके घर में।
अच्छा।
और विष्णु जी की घर ही होली लक्ष्मी देवी वही घर वही तो हमारे कमा जितना ध्यो ध्यान तो होना तो जो मतलब ध्यो ध्यान था मतलब जो दूल्हा दुल्हन का भी रहे वाला तो उस भगवान विष्णु का रूप लक्ष्मी का रूप ब्रह्मा का रूप और शिव जी पार्वती का रूप माने ना।
हम्म।
तो इस सगुन आखिर मतलब इतना लोग सन तुम क्या करीता सगुन देता एक स्टार्टिंग एक बिटने है
फिर उसके बाद तो ये सब चीज़ें तो वो होगी कि हाँ इतनी तारीख को है, इतने गते बैसाख वगैरह सारा सब कुछ आपने लिखा हुआ है। इसके बाद एक पीछे मैंने एक लाइन बड़ी प्यारी पढ़ी थी जो आपने लिखी हुई थी, ये नीचे का
कि ब्यो की शुभ घड़ी में आपको पहुंचना जरूरी छ ये बार आपका दर्शन हो जाल और कुछ भूलिया बिसरिया नाता रिश्तेदार भी मिल जाल।
हम्म। हम्म।
मतलब वही कि जब तू रिश्तेदार तुमसे कई साल बेटिन मिलने उनको भी मुलाकात हो जाल तुम्हारे दगड़ में।
मुलाकात हो जाए।
अब प्रेम भाव का दुई दिन सदा नहीं समूह भी रह जाए और कुछ भूलिया बिसरिया दिन भी याद हो जाल। ब्यो को शुभ अवसर ब्योला और ब्योल ते अपन आशीर्वाद और दर्शन दे देण जरूर आन। तो मतलब ये उपलक्ष्य में ये ब्यो उपलक्ष्य में जब तुम आया तो ब्यो ब्योला और ब्योली सन भी तुम अपन आशीर्वाद दे दिया।
तो ये ये तो आपने लिखी वाला अपना आप ही नहीं?
हाँ सब।
तो ई में कितना भाव मतलब कितना भाव छुपा हुआ है इसके पीछे कि मतलब सच में अपने ध्यान तो आती है, मतलब बहन आती है दूर से जिनकी शादी हो गई है, कुछ और लोग आते हैं, कुछ रिश्तेदार मिलते हैं। मैं सिर्फ ये कार्ड ये दिखाने का मतलब नहीं है कि इसमें गढ़वाली में लिखा हुआ, मेरा दिखाने का मेन मोटो ये है कि ऐसे व्यक्तित्व और ऐसी चीज़ें और ऐसी धारणा रखने वाले हम भी, हम उनसे छोटी पीढ़ी है, हम उनसे छोटे हैं। अगर ये नहीं सिखाएंगे हमें तो शायद हम कभी सीख भी नहीं पाएंगे। तो आज अरुण कुलियाल एक, मैं ये कहूँगा कि हाँ, एक आशा की किरण है उन सभी पहाड़ी भाइयों के लिए जो कि अपनी पहाड़ी बोली भाषा सब कुछ भूल चुके हैं। अरुण जी हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और आप भी बने रहिएगा लोकार्पण के साथ, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन तमाम भाइयों तक पहुंच सके जो कि देश विदेश में इन चीज़ों को मिस कर रहे होंगे कहीं ना कहीं। और अगली शादी अगर जिसकी भी होगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, भाई हमारी चीज़ें भी शेयर कीजिए क्योंकि हम भी कुछ ऐसी कर रहे हैं traditional. Thank you so much, बने रहिएगा।